तो स्वागत है दोस्तों फिर से आपका मेरे यूट्यूब चैनल Fantasy Selector पर। यहाँ पर हम बात करेंगे WBBL 2023 के इस पूरे टूर्नामेंट के सेकंड लास्ट मैच के, जो कि चैलेंजर नाम से जाना जाएगा या आप सेमीफाइनल मैच भी इसको कह सकते हैं, जो कि पर्थ स्कॉर्चर और ब्रिस्बेन हीट के बीच में खेला जाएगा। ब्रिस्बेन हीट की टीम ने अभी पिछले वाले मैच में सिडनी थंडर को हराया और जो मैच था जिसमें एलिमिनेटर के नाम से खेला गया था वो मैच, और उस मैच को जीत करके ये टीम आई है पर्थ स्कॉर्चर्स, जो कि इस टूर्नामेंट की सेकंड रैंक टीम है पॉइंट्स टेबल के अंदर, इससे ये मैच खेलेगी। इन दोनों टीमों के बीच में अभी तक इस टूर्नामेंट के अंदर दो मैचेस ऑलरेडी खेले जा चुके हैं। दोनों टीमों ने एक एक मैचेस खेले हैं, तो उसमें परफॉर्मेंस क्या आई थी कुछ मेन प्लेयर्स की, उसको डिस्कस करेंगे इस पूरे वीडियो के दौरान। और जब हम बात करते हैं किसी नॉकआउट गेम की, जैसे ये मैच एक तरह का सेमीफाइनल मैच है, तो कोई भी टीम जो आज के इस मैच में हारेगी वो सीधा टूर्नामेंट से बाहर। तो इस तरीके के नॉकआउट गेम्स में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोनों टीमों की तरफ से, उसके बेसिस पर और सारी एनालिसिस जो अभी इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगी उसके हिसाब से अगर हम जाए विकेट कीपिंग सेक्शन में और अपनी टीम सेलेक्ट करना शुरू करें, तो क्यों आज के इस मैच में हम जॉर्जिया रेडमैन को विकेट कीपिंग सेक्शन से हटा सकते हैं, इसका रीजन आपको मैं वीडियो के अंदर बताऊंगा। साथ ही साथ चूंकि जॉर्जिया रेडमैन को आप हटाएंगे तो बेस हीथ को क्या आप ग्रैंड लीग की टीम में रख सकते हैं या स्मॉल लीग की टीम में, वो भी एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन बेथ मूनी ये एक अच्छी और बेहतरीन सेफ पिक होंगी, सिर्फ ग्रैंड लीग में आप इनको हटा सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में आकर के देखें तो केवल एक ऐसी प्लेयर है लॉरेन विनफील्ड हिल, जो कि आपके लिए एक डिफरेंशियल और ट्रम्प प्लेयर साबित हो सकती है स्मॉल लीग में भी और ग्रैंड लीग में भी, क्योंकि ये खेल रही हैं एमी जोन्स की जगह पर, जो कि फिलहाल चोटिल हैं और आज के इस मैच में भी नहीं खेलेंगी। और बाकी जो नाम है जैसे मिग्नॉन डुप्रीज हो गई या ग्रेस हैरिस हो गई, इनमें से सारी इंपॉर्टेंट नाम है, उसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट होगी ग्रेस हैरिस, उसका भी रीजन बताऊंगा। बाकी ऑलराउंडर्स में तो सेफ जो नाम है वो तो रहेंगे ही आज के इस मैच में, जो कि आप ऊपर से देख पा रहे होंगे, चाहे जेस जोनासन की बात करें, नेटली सीवर की बात करें, लेकिन चार्ली not और जॉर्जिया वॉल क्यों एक बेहतरीन डिफरेंशियल पिक हो सकती हैं आज के इस मैच में इनिंग के हिसाब से, किस इनिंग में बॉलिंग होगी उसके हिसाब से ये भी डिस्कस करेंगे। बाकी बॉलिंग की बात करें तो आज के इस मैच में एलाना किंग को क्यों आप अपनी टीम से हटा करके कोई दूसरा ऑप्शन ट्राई कर सकते हैं। हालांकि कर्टनी सेपल और निकोला हैंकॉक के साथ तो सभी जाएंगे, लेकिन इनमें से किसको हटाना है किसको रखना है, और साथ ही साथ क्लोई एंसवर्थ, पैपा क्लेरी और टिएना पेसल, ये तीनों क्यों एक बेहतरीन डिफरेंशियल ऑप्शन होंगी, ये भी पूरा एक्सप्लेन करूंगा वीडियो के अंदर, तो शुरू से अंत तक पूरा जरूर देखिएगा। और पूरा वीडियो देखने के दौरान सबसे पहले शुरू करिएगा वीडियो को लाइक करके, क्योंकि हजार लाइक्स अगर इस वीडियो को आप पूरा करवाते हैं तो छह ग्रैंड लीग की टीम आपको मैं इस अपने टेलीग्राम के चैनल पर देता हूं, सेम इसी मैच की। बाकी ये जो मैच है 29 नवंबर को दो बज के दस मिनट पर भारत के समय के हिसाब से स्टार्ट होगा, लेकिन लोकल टाइम जहां पर यह मैच होगा पर्थ के मैदान पर वाका ग्राउंड पर, वहां पर ढाई घंटे और ऐड कर दीजिए, यानी कि शाम को चार बज के चालीस मिनट पर यह मैच स्टार्ट होगा वहां की लोकल टाइम के हिसाब से शाम को चार बज के चालीस मिनट पर। और ये जो विकेट है पिछले दो मैच में यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिला, पेस और बाउंस तो यहाँ पर होता ही है, दुनिया के सबसे तेज विकेट मानी जाती है, इसकी आउटफील्ड भी काफी तेज है, तो रन भी यहाँ पर अच्छे खासे बनते हैं। कोई भी टीम यहाँ पर ज्यादातर प्रेफर करती है पहले फील्डिंग करना किसी भी मैच में, जब भी वो टॉस जीतती है। लेकिन पिछले दो मैच में क्या देखने को मिला उसको अगर हम समझने की कोशिश करें तो यहाँ पर जो डिफरेंट डिफरेंट विकेट्स हैं, जैसे एक मैदान पर कई सारी विकेटें होती हैं जो मैदान के सेंटर में बनाई जाती है, तो पिछले दो मैचेस जो खेले गए उसको अगर आप देखें तो ओवरऑल तो अगर आप देखेंगे तो इस पूरे सीजन के दौरान 2023 के अंदर टोटल आठ मैचेस खेले गए हैं। आठ में से पांच बार यहाँ पर बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जीती है, तीन बार बैटिंग पहले करने वाली टीम केवल इस मैचेस को इनमें से मैचेस जीती है, लेकिन उसमें भी अगर आप देखें तो पिछले दोनों मैचेस पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है। ये एक बड़ा डिफरेंस यहाँ पर निकल करके आया है और इसका सबसे बड़ा कारण है विकेट जो यहाँ पर फिलहाल पिछले दो मैचेस से खिलाई जा रही है वो पूरी तरह से एक तरह की आप कह सकते हैं कि फ्लैट विकेट है। पेस और बाउंस तो यहाँ पर होता है, विकेटें मिलती हैं गेंदबाजों को, लेकिन पहले इनिंग में बैटिंग करना ज्यादा ईजी हो गया है क्योंकि जो वहां पर घास होती है विकेट के ऊपर, जिसकी वजह से थोड़ी बहुत मूवमेंट भी मिलती है इनिशियल, जो कि इस विकेट की पहचान भी रही है, वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है क्योंकि ग्रास की जो लेंथ है उसको कम कर दिया गया पिछले दो मैचेस से। और उम्मीद है कि इसी वाले जिस जिस मैच में एलिमिनेट जिस मैदान पर एलिमिनेटर मैच खेला गया था कल जो हुआ था ब्रिस्बेन हीट और सिडनी थंडर के बीच में, उसी पिच पर उसी ट्रैक के ऊपर आज का मैच खेला जाए। और इसका अपडेट भी आपको मैं टेलीग्राम पर कर दूंगा कि क्या सेम ट्रैक होगा या कोई different wicket fresh wicket use किया जाएगा, उस पर घास कितनी है, ये भी आपको मैं टेलीग्राम पर बता दूंगा। तो ये देखना काफी इंपॉर्टेंट होगा, उसी के हिसाब से हमारी फाइनल टीम तो बनेगी। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि पिछले दो मैचेस ऐसे रहे जहां पर पहले बैटिंग करने वाली टीमों का डोमिनेशन रहा, सेकंड इनिंग में बैट करने वाली टीमों के लिए काफी मुश्किल रहा स्कोर को चेज करने के लिए। और दोनों इनिंग्स में यहाँ पर अगर आप देखें तो पांच पांच विकेटें पेस को मिली है, पहली इनिंग में तीन और सेकंड इनिंग में दो विकेटें स्पिन को मिली है। और इसके अलावा अगर आप देखें तो ये वाला जो मैच था उसमें भी चार चार विकेटें, चार विकेटें पहली इनिंग में, तीन विकेटें सेकंड इनिंग में पेस को, और स्पिन को पहली इनिंग में दो और सेकंड इनिंग में भारी मात्रा में छह विकेटें मिली। तो सेकंड इनिंग में खास करके पिछले दो मैच में स्पिनर्स का बॉल बारा रहा है, लेकिन उसके पहले के बाकी मैचेस अगर आप देखें तो इन दोनों मैच को छोड़ करके बाकी जो छह मैचेस हुए थे उसमें से केवल एक बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती थी। और उसमें अगर आप देखें जो पहले बैटिंग करने वाली टीम केवल एक और मैच यहां पर जीती थी। इन दोनों मैचेस के अलावा जो लास्ट के दो मैचेस खेले गए थे तो वो मैच था, अगर मैं देख लूं यहाँ पर अगर आप इधर आए तो एक वाला ये स्कोर जहां पर पर्थ स्कॉर्चर्स की ही टीम जीती थी। तो एकमात्र ऐसी टीम है जो कि इन दोनों मैचेस के पहले कोई मैच जीती थी, पहले बैटिंग करने वाली सिडनी सिक्सर की टीम को उन्होंने हराया था। यहां पर एक चीज जरूर ध्यान में रखिएगा कि ये जो दोनों मैच हुए थे वो जिस तरीके के विकेट पर मैच हुआ था तो इसमें किस इनिंग में पेस या स्पिन को कितनी विकेटें मिली है इसको भी ध्यान से देख लीजिएगा। और बाकी के जो मैचेस हैं उसमें कितनी विकेटें पेस को कितनी विकेटें स्पिन को इनिंग के हिसाब से अगर आप मिली हैं उसको जरूर ध्यान से देख लीजिएगा। वीडियो को स्टॉप करके सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा तो काफी डिटेल चला जाएगा, इसी वजह से सब कुछ नोट डाउन है आपके सामने। तो उससे जब आपको मैं टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा कि कौन सी ट्रैक है तो उससे आपको ग्रैंड लीग की टीमें बनाने में काफी आसानी हो जाएगी। बाकी टोटल इन्हीं सभी आठों मैचेस में स्पिन को मिली है अभी तक इकतालीस विकेटें, जिसमें से चौबीस पहली इनिंग में, सत्रह सेकंड इनिंग में, और पेस को मिली है सत्तावन विकेटें, बत्तीस पहली इनिंग में, पच्चीस सेकंड इनिंग में। तो पहले पेसर्स का बोलबाला था पहली इनिंग में खास करके, लेकिन वो तो अभी भी है, लेकिन अब दोनों इनिंग में हो चुका है, लेकिन उतनी मात्रा में विकेटें पेसर्स को मिली है नहीं जितनी कि यहाँ पर मिलती रही है। तो विकेट थोड़ा सा चेंज यहाँ पर किया गया था और इसी की वजह से जो हमारी फाइनल टीम बनेगी वो आपको मैं टेलीग्राम पर दूंगा। टॉस आने के अपडेट आने के बाद अगर मुझे ट्रैक के बारे में कोई अपडेट मिलता है तो वो भी आपको मैं यहाँ पर शेयर कर दूंगा। प्लेइंग इलेवन, बैटिंग ऑर्डर सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। तो जाइए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में जो पिन किया हुआ कमेंट है दोनों में से किसी भी जगह पर जाएंगे तो जो लिंक है उसको क्लिक करिए, मेरे इस टेलीग्राम के चैनल पर पहुंचिए और यहाँ पर एक नीचे ज्वाइन बटन आपको देखने को मिलेगा एकदम नीचे, अब ये आप दिखाई पड़ रहा होगा, इसको क्लिक करिए और यहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पर आपको छह ग्रैंड लीग की टीमें भी मिलेंगी अगर आप इस वीडियो को सभी लोग लाइक करते रहिए और हजार लाइक के ऊपर अगर आप पहुंचा देते हैं। अब आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट फेज की इस मैच की, और यहीं पर कुछ बड़े इंपॉर्टेंट चीजें आपको मैं बताने वाला हूँ। खास करके जैसा मैंने आपको बताया था वीडियो को शुरू में कि कौन सी ऐसी प्लेयर है जो नॉकआउट गेम्स जब आते हैं, जैसे सेमीफाइनल टाइप का मैच या क्वार्टर फाइनल टाइप का मैच, और ये वाला जो मैच भी है चैलेंजर मैच है, सेमीफाइनल एक तरह का मैच है, तो उसमें कौन सी प्लेयर प्रेशर को बेहतर खेलती हैं वो भी बताऊंगा, खास करके बैटर्स बॉलर्स दोनों का, और साथ ही साथ कौन सी प्लेयर खराब खेलती हैं वो भी समझाऊंगा। और जैसा आपको मैंने बताया भी था कि दोनों टीमें हेड टू हेड में दो मैचेस खेल भी चुके हैं इसी सीजन में, एक एक मैचेस दोनों टीमें जीती थी। और उस मैच में अगर आप बात करें जो दोनों मैचेस अभी तक हुए, दोनों मैच में 50 प्लस का स्कोर रहा था बेथ मूनी का, जो कि आज भी ओपन करेंगे लॉरेन विनफील्ड हील्ड के साथ, चूंकि एमी जोन्स फिलहाल अवेलेबल है नहीं, चोट की वजह से आज के इस मैच में नहीं खेलेंगी। लेकिन पिएपा क्लेरी अगर खेलती हैं, जो कि बेंच पर बैठी हुई दिखाई पड़ी थी लास्ट वाले मैच में, अगर किसी भी की जहां पर, जैसे टीएना पेसल एक नाम है जिनकी जहां पर वो टीम में आ सकती हैं, तो जो last head to head match इन दोनों टीमों के बीच दो हुए थे उसमें पिएपा क्लेरी ने काफी शानदार बॉलिंग की थी, साथ तीन या चार विकेटें भी ली थी। तो वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट और शानदार डिफरेंशियल पिक होंगी आज के इस मैच में भी। बाकी बेथ मूनी तो ओपन करेंगे ही, बाकी क्लोई पिपारो है नंबर तीन पर, नेटली सीवर, जो कि जब बात आती है चाहे बेथ मूनी की हम बात करें और चाहे बात करें नेटली सीवर की, जब बात आती है नॉकआउट्स गेम की, जैसा मैंने आपको बताया कि सेमीफाइनल टाइप की मैचेस जो होते हैं उसमें ये दोनों की परफॉर्मेंस टॉप नॉच निकल करके आती है और ये दोनों प्रेशर काफी अच्छा एब्जॉर्ब करती हैं और परफॉर्मेंस भी देती हैं। इस वजह से दोनों काफी इंपॉर्टेंट कप्तान है, बस कप्तान के बीच चॉइस होंगी। और नेटली सीवर तो बॉल भी कर रही है, तीन से चार ओवर की बॉलिंग हर मैच में, और ना सिर्फ तीन से चार ओवर की बॉलिंग कर रही है बल्कि पावर प्ले के अंदर भी इनके ओवर्स आते हैं और डेथ ओवर में भी कम से कम एक ओवर जरूर होता है। तो एक बड़ी अच्छी डिफरेंशियल पिक है as a captain, as a player नहीं, एज ए कैप्टन बड़े अच्छे डिफरेंशियल प्लेयर होंगी। इसके बाद मैडी डार्क है, सोफी डिवाइन अब बैटिंग ऑर्डर में काफी नीचे आ रही है नंबर छह पर, हालांकि उसके बावजूद परफॉर्मेंस अच्छी रही लास्ट मैच में तो, हालांकि केवल दो ही ओवर की बॉलिंग इन्होंने की, लेकिन इस वाका के विकेट को देखते हुए और जिस तरीके की ये प्लेयर है, सोफी डिवाइन भी उन प्लेयर्स में से एक है जो कि सेमीफाइनल टाइप के मैचेस में, नॉकआउट गेम्स में एक सबसे बड़ी प्लेयर्स के रूप में निकल करके आती है, किसी भी टीम के लिए खेलती हो खास करके। लेकिन अगर हम बात करें तो चूंकि बैटिंग ऑर्डर में नीचे आ चुकी है, ओवर्स भी देखना पड़ेगा कितने मिलेंगे। हालांकि इस विकेट पर मुझे पूरी उम्मीद है कि चार ओवर पूरे करें, जिसमें से पावर प्ले और डेथ ओवर दोनों जगहों पर इनके ओवर आ सकते हैं। इसके बाद एलाना किंग, अगर हम बात करते हैं सेमीफाइनल या नॉकआउट मैचेस की परफॉर्मेंस की, तो ये मेरे हिसाब से उतनी बेटर पिक नहीं है। दस मैचेस इन्होंने कोई भी नॉकआउट मैचेस जो होते हैं उसमें से दस मैच में इन्होंने केवल सात विकेटें ली हैं, तो और इकोनॉमी रेट भी काफी हायर साइड पे इनका रहा है। हालांकि ये जो विकेट है, अगर सेकंड इनिंग की बॉलिंग इनकी होती है, सेम विकेट अगर रहा जो पिछले मैच में यूज किया गया था, तब वो वहां पर इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, क्योंकि विकेट थोड़ा सा वेयर एंड टेयर होगा, विकेटें इनको मिल सकती है। लेकिन फ्रेश विकेट होता है तो शायद मैं इनको पिक ना भी करूं। इसके बाद आती है एमी एडगर, जो कि पिछले मैच में तो केवल एक ही ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखाई पड़ी थी, लेकिन एक बार फिर से बता रहा हूं, सेम ट्रैक अगर हुआ पिछले वाले मैच का तो ये आपको ओवर्स ज्यादा करते हुए दिखाई पड़ेंगे। अगर सामने की टीम पूरे बीस ओवर खेल गई तो ये बॉलर एक ऐसी बॉलर है जो कि कम से कम तो तीन ओवर आपको जरूर करके दे सकती है। उस कंडीशन में डेथ में कम से कम एक से दो ओवर जरूर करेंगी और मिडिल में बाकी के ओवर्स, जो कि लास्ट मैच में भी देखने को मिला था कि एक ओवर इन्होंने डेथ में किया था, मोस्ट प्रोबेबली दो ओवर आज के इस मैच में भी कर सकती है, क्योंकि एक चीज ध्यान में रखिएगा, ये भी एक ऑफ स्पिन बॉलर है, हालांकि यहाँ पर मैंने गलत लिख दिया, ये एक ऑफ स्पिन बॉलर है और जो सामने की टीम है उसमें कितने लेफ्ट हैंडर्स हैं वो भी आगे हम देखेंगे और उस वजह से भी काफी इंपॉर्टेंट होगी। बाकी क्लोई एंसवर्थ एक पावर प्ले की बहुत अच्छी बॉलर, पहली इनिंग की अगर बॉलिंग होती है तो एक डिफरेंशियल पिक हो सकती है। तीन ओवर की बॉलिंग पिछले वाले मैच में इन्होंने की थी, जिसमें से पावर प्ले में एक ओवर इनका आया था। इसके बाद आती है लिली मिल्स, केवल एक ओवर किया था तो कोई खास इंपॉर्टेंट नाम है नहीं। टियाना पेसल खेलेगी या पिएपा क्लेरी, जो भी इसमें से खेलेगी वो भी आपको दो से तीन ओवर की बॉलिंग करके दे सकती हैं, ना सिर्फ पावर प्ले में बल्कि डेथ ओवर में। बाकी जो नाम है टोटल जो पावर प्ले में बॉलिंग करती हैं, डेथ ओवर में जो बॉलिंग करती हैं, वो भी यहाँ पर आपके सामने है, तो इसको ध्यान में जरूर रखिएगा। अगर टियाना पेसल, ये जो नाम आपको दिखाई पड़ रही है, ये नहीं खेली और पिएपा क्लेरी खेलती हैं तो उनकी जगह पर पावर प्ले और डेथ ओवर में बॉलिंग करेंगे। तो ये थी पर्थ स्कॉर्चर्स की टीम। और यहाँ पर उम्मीद करूंगा ये चीज जो पॉइंट्स आपको मैंने बताया था कि कौन नॉकआउट गेम्स में कैसा खेलता है, खास करके कुछ नाम आपको हमने जो लेकर के दिखाए उनके नाम को जरूर ध्यान में रखिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होंगी। और ये भी चीज ध्यान में रखिएगा कि इन दोनों टीमों के बीच में जो दो मैचेस हुए हैं इसी सीजन के अंदर, उसमें बेथ मूनी ने दोनों इनिंग्स में, दोनों मैच में 50 प्लस की इनिंग खेली थी, तो बढ़िया परफॉर्मेंस हेड टू हेड में रही थी। और सोफी डिवाइन ने लास्ट वाले मैच में सेंचुरी लगाई थी, 106 रन की पारी खेली थी लास्ट वाला मैच जो इन दोनों टीमों के बीच हुआ था, और वो टीम वो मैच पर्थ स्कॉर्चर्स की टीम ही जीती थी। तो ये भी चीज आप जरूर ध्यान में रखिएगा कि हेड टू हेड में कैसे नंबर्स आए थे इस सीजन के अंदर। आगे बढ़ते अगर हम बात करें ब्रिस्बेन हीट की, तो इनका जो प्लेइंग इलेवन आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, इसमें से ग्रेस हैरिस जो एक ऐसी प्लेयर रही थी जिन्होंने पहला मैच जो हुआ था इन दोनों टीमों के बीच में, उसमें इन्होंने 136 रन की शानदार पारी खेली थी और कमाल की उस पारी के दम पर अपनी टीम को पहुंचाया था दो सौ उनतीस के स्कोर पर, और उस दो सौ उनतीस के स्कोर को 779 रन बनाए थे सामने वाली टीम ने, पर्थ की टीम ने, और वहां पर ब्रिस्बेन हीट की टीम जीत गई थी। लेकिन जो सेकंड मैच हुआ उसमें इस टीम की परफॉर्मेंस थोड़ी सी कमजोर आई, सोफी डिवाइन ने शतक लगाया और ब्रिस्बेन हीट की टीम हार गई। बाकी अमेलिया केर एक ऐसी प्लेयर जो कि तीन ओवर की पूरी बॉलिंग करते हुए दिखाई पड़ेंगी। और जब बात आती है नॉकआउट मैचेस की, तो ये एक टॉप परफॉर्मर निकल करके आती है लगभग हर मैच में, जब भी सेमीफाइनल या फाइनल टाइप के मैचेस होते हैं वहां पर। तो ये एक इंपॉर्टेंट पिक आज के इस मैच में भी होंगी, ना सिर्फ एज अ प्लेयर बल्कि कप्तान और कप्तान के रूप में भी। साथ ही साथ मिग्नॉन डुप्रीज भी एक ऐसी प्लेयर है जो कि खेलती है बेहतर जब बात आती है सेमीफाइनल टाइप के मैचेस की, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट और डिफरेंशियल पिक होंगे चूंकि इनका भी सिलेक्शन परसेंटेज कम है। बाकी जॉर्जिया रेडमैन की अगर हम बात करें, जब बात आती है नॉकआउट गेम्स की, तो इनका बैटिंग एवरेज अगर आप देखेंगे तो आठ एट पॉइंट समथिंग है, एट पॉइंट फाइव सेवन का बैटिंग एवरेज इनका होता है जब नॉकआउट गेम्स आते हैं, तो वहां पर ये थोड़ी सी डाउन रहती है। इस वजह से आज के इस मैच में, हालांकि अभी मैंने इनको रखा है अपनी टीम में क्योंकि पिछले तीन चार मैचेस इनके काफी खराब रहे हैं, जो चैलेंजर मैच था उसमें भी नंबर्स इनके अच्छे नहीं आए, तो उसको भी अगर आप जोड़ दें तो नंबर्स काफी कमजोर रहे हैं ओवरऑल नॉकआउट गेम्स में। तो अभी मेरी टीम में रहेंगी, लेकिन टॉस होने के बाद अगर पहली इनिंग की बैटिंग होती है ब्रिस्बेन हीट की टीम की, तो जॉर्जिया रेडमैन मेरी टीम में नहीं होंगी। बाकी लॉरा हैरिस है, चार्ली नॉट है जो कि दो ओवर की पूरी बॉलिंग करती हैं, ऑफ स्पिन बॉलर है, सामने की टीम में केवल एक लेफ्ट हैंडर है बेथ मूनी, तो ठीक ठाक सी नाम है, चूंकि आपको ना सिर्फ दो ओवर करती हैं बल्कि पावर प्ले में भी बॉलिंग करते हुए दिखाई पड़ेंगी। वही बेथ मूनी को नेग्लेक्ट करने के लिए। बाकी जेस जोनासन ये एक टॉप बॉलर हो सकते हैं आज के इस मैच में। तीन ओवर पिछले मैच में किए थे इन्होंने, चार ओवर आज के इस मैच में करके दे सकती है। सामने की जो टीम है पर्थ की टीम, उसको left arm off spin bowling पर दिक्कत होती है और उसका कारण भी है कि सामने की टीम में ढेर सारी राइट हैंडर्स हैं, केवल एक लेफ्ट हैंडेड बैटर है। तो जेस जोनासन एक चैंपियन नाम साबित हो सकती है। और बेस हीथ अगर यही बैटिंग ऑर्डर रहा नंबर आठ पर तो, तो ये मेरे हिसाब से one of the worst pick होंगी, इनको लेने की जरूरत है नहीं। अगर बैटिंग ऑर्डर में इनको प्रमोशन मिलता है तब एक बेटर पिक होंगी। बाकी इसके बाद आती है जॉर्जिया वॉल जो कि दो से तीन ओवर की बॉलिंग करती है और बाकी जो दोनों पेसर्स हैं उसमें से निकोला हैंकॉक और कर्टनी सिपल दोनों बेहतरीन बॉल करती ही है अपनी अपनी टीम के लिए। चार चार ओवर की पूरी बॉलिंग पिछले मैच में भी किया था। कर्टनी सिपल ने जब ब्रिस्बेन हीट की टीम जीती थी सामने वाली टीम के खिलाफ, पर्थ के खिलाफ पहला वाला मैच इसी सीजन के अंदर, तब वहां पर इन्होंने चार विकेटें ली थी। लेकिन जब दूसरा मैच हुआ जहां पर सोफी डिवाइन ने सेंचुरी लगाई तब वहां पर एक काफी महंगी साबित हुई थी। तो आज के इस मैच में इन दोनों में से किसको लेना ये तो डिसीजन मैं करूंगा टॉस के बाद ही। हालांकि दोनों इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, चूंकि कर्टनी सिपल एक ऐसी प्लेयर है जो चार ओवर बॉल करते हैं उसमें से दो ओवर इनके डेथ में जरूर आते हैं। निकोला हैंकॉक और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है क्योंकि चार ओवर जो करती हैं उसमें से दो ओवर पावर प्ले में और दो ओवर डेथ में आते हैं, तो इनकी इंपॉर्टेंस और भी बढ़ जाती है। तो पावर प्ले और डेथ ओवर नाम के नाम भी वहां पर आप जरूर देखिएगा। बाकी जो नाम आपको मैंने लेकर के दिए, कुछ स्पेशल स्टैट्स यहाँ पर मैंने जो मेंशन किए हेड टू हेड के और दोनों टीमों के प्लेयर्स के जो नॉकआउट गेम्स में परफॉर्मेंसेज होती हैं उसको जरूर ध्यान से देखिएगा। बाकी यहाँ पर आपके सामने अब आता है रिसेंट फॉर्म पर्थ स्कॉर्चर्स की सभी प्लेयर्स का, जिसमें बेथ मूनी पिछले दो मैचेस अगर आप छोड़ दें, बेसिकली तीन मैचेस तो लगातार जबरदस्त फॉर्म में रही थी। और जैसा मैंने आपको बताया भी था कि आ, सामने की टीम जो है ब्रिस्बेन हीट की, दोनों उस उस टीम के खिलाफ दोनों मैच में इन्होंने हाफ सेंचुरी लगाई थी। सोफी डिवाइन तीस रन तीन विकेट, जीरो पंद्रह रन कोई विकेट नहीं, बारह चार रन दो विकेट, सत्तर इस तरीके की पारियां इनकी रही है। और जैसा मैंने आपको बताया भी था कि लास्ट मैच ब्रिस्बेन हीट के खिलाफ सेंचुरी लगाई थी। बाकी मैडी डार्क इनके नंबर्स कुछ खास अच्छे नहीं है। नेटली सिवर का फॉर्म बेहतर रहा है और चूंकि चार ओवर की पूरी बॉलिंग भी कर रही है, एमी जोन्स खेलेंगी नहीं, ये उतने इंपॉर्टेंट है नहीं। एलाना किंग को विकेटें उतनी नहीं मिली, पिछले तीन मैच में केवल एक ही विकेट है। नॉकआउट मैच में इनकी परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं आती। एमी एडगर ठीक ठाक सी ऑप्शन होंगी अगर पूरे ओवर कर गई तो सेकेंड इनिंग की बॉलिंग में। बाकी टियाना पेसल भी विकेटें उतनी नहीं निकाल पाई हैं पिछले कुछ मैचेस में। पियपा क्लेरी आखिरी मैच जब खेला था तब इन्होंने दो विकेटें ली थी और इस सेम टीम के खिलाफ जब इन्होंने ब्रिस्बेन हीट के खिलाफ खेला था तब इन्होंने तीन विकेटें ली थी आखिरी मैच में। इसके अलावा लिली मिल्स है, क्लोई एंसवर्थ को भी उतनी विकेटें नहीं मिली है पिछले तीन मैच में खास करके, लेकिन उसके पहले फॉर्म में रही थी। और बाकी नीचे के प्लेयर्स का भी रिसेंट फॉर्म आप जरूर देखिए। बाकी हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट्स की बात कर लें तो कुछ हेड टू हेड तो मैंने आपको वीडियो के शुरू से ही मेंशन किया जरूर है, जिसमें आपको पिछले दो मैच की खास करके बातें की है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें तो बेथ मूनी ब्रिस्बेन हीट के खिलाफ आठ मैच में दो सौ सत्तावन रन बना चुके हैं, तैंतीस का एवरेज है और इस सीजन के दोनों मैच में हाफ सेंचुरी है। बाकी इस मैदान पर सत्रह मैच में तैंतीस का एवरेज है। सोफी डिवाइन के नंबर्स भी काफी अच्छे हैं हेड टू हेड में और ये जो 106 का हाईएस्ट स्कोर है वो इसी टीम के खिलाफ इसी सीजन में आया था, बारह विकेटें भी है सत्रह मैचेस में और इस मैदान पर भी नंबर्स इनके काफी अच्छे रहे हैं। मैडी डार्क के नंबर्स खराब है, चाहे वेन्यू की बात करें चाहे हेड टू हेड की, नेटली सीवर की बात करें तो ओवरऑल यहाँ पर अगर आप देखें तो चूंकि अब चार ओवर की पूरी बॉलिंग कर रही है, बैटर तो बेहतरीन है ही, तो एक इंपॉर्टेंट नाम हो जाती है। एमी जोन्स खेलेंगे नहीं, एमी एडगर के नंबर भी ठीक ठाक से है।
दो इनिंग में चार विकेटें हैं बॉलिंग करते हुए ब्रिस्बेन हीट के खिलाफ, चार मैच में पचपन रन बैटिंग करते हुए, और वेन्यू पर भी नंबर्स काफी अच्छे हैं। एलाना किंग के आंकड़े अट्ठारह मैच में बीस विकेटें हैं ओवरऑल हेड टू हेड में, और इस मैदान पर पंद्रह मैच में केवल दस विकेटें हैं। तो इनके खिलाफ दो आंकड़े जाते हैं, एक तो नॉकआउट गेम्स की परफॉर्मेंस जिसमें हमने आपको बताया था कि दस मैच में केवल सात विकेटें हैं, और इस वेन्यू की परफॉर्मेंस जिसमें पंद्रह मैच में केवल दस विकेटें हैं। बाकी क्लोई पिपारो है, टीना पेसल के भी नंबर काफी खास अच्छे हैं नहीं। बाकी पियापा क्लेरी के नंबर यहाँ पर आप देख सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच इनका काफी अच्छा रहा था हेड टू हेड में, और बाकी सारी नंबर्स भी हेड टू हेड और वेन्यू के आपके सामने अवेलेबल है जिसको आप देख सकते हैं। दूसरी टीम जो ब्रिस्बेन हीट है, इनके प्लेयर्स का अगर आप रिसेंट फॉर्म देखें तो उसमें से जॉर्जिया रेडमैन, जैसे मैंने आपको बताया भी था कि ठीक ठाक से फॉर्म में है, रन इनसे बन रहे हैं लेकिन उतनी बड़ी पारी आई नहीं है, अट्ठारह, इक्कीस और छह। और ये जो इनकी छोटी छोटी पारियां रही हैं जिसमें ये स्टार्ट अच्छा ले रही है, बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रही है। हालांकि इनके अगर हम बात करें तो नॉकआउट गेम्स में भी नंबर्स अच्छे नहीं होते, जो कि आपको मैंने दिखाया भी था कि नौ का बैटिंग एवरेज है, तो उस वजह से शायद मैं इनको ना लेकर के जाऊँ पहले बैटिंग में, लेकिन चेंज करते हुए एक अच्छी ऑप्शन हो सकती है जो कि फॉर्म में है, बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे तो एक बड़ी पारी आ सकती है। बाकी ग्रेस हैरिस, इनका भी फॉर्म थोड़ा सा अप एंड डाउन रहा है, टूर्नामेंट की शुरुआत बहुत अच्छी रही थी जिसमें इन्होंने सेंचुरी भी लगाया था। बाकी बेस हीथ है, अब चूंकि बैटिंग ऑर्डर में काफी नीचे हो चुके हैं तो उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन रन्स इन्होंने बनाए हैं जब भी मौका मिला है। बाकी अमेलिया केर ये तो एक कमाल की ऑलराउंडर है ही। बाकी लॉरा हैरिस है, मिग्नॉन डुप्रीज भी चूंकि बैटिंग ऑर्डर इनका उतना स्टेबल है नहीं तो उतने रन्स भी नहीं आए हैं कभी कभी। बाकी जॉर्जिया वॉल विकेटें नहीं मिली हैं, लेकिन रन्स बनाने का जब मौका मिलता है तो रन बनाती हैं, कभी कभी विकेटें भी मिली हैं। और इसके बाद जेस जोनासन, सामने वाली टीम जो पर्थ की टीम है वो लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिन को उतना अच्छा नहीं खेलती, साथ ही साथ इनका फॉर्म भी काफी अच्छा है। सामने की टीम में ढेर सारी राइट हैंडेड बैटर्स हैं तो इंपॉर्टेंट होंगे, फॉर्म भी बेहतर है। Charlie Knott off spinner group में आप देख सकते हैं उनके नंबर्स, निकोला हैंकॉक और कर्टनी सिपल, इन दोनों के नंबर्स रिसेंट टाइम में काफी बेहतर रहे हैं। और बाकी जो प्लेयर्स उनमें से किसी के खेलने के चांसेस मुझे तो देखने को नहीं मिलता। बाकी हेड टू हेड और वेन्यू के ओवरऑल नंबर्स की बात करें तो जॉर्जिया रेडमैन के नंबर खेलती हैं जब ये पर्थ के खिलाफ तो नंबर्स काफी अच्छे हैं, चालीस का एवरेज है। और इस सीजन में जो दो मैचेस हुए थे उसमें से एक हाफ सेंचुरी लगाई थी इन्होंने। बाकी इस मैदान पर इनके आंकड़े बहुत खराब है, पांच मैच केवल छाछठ रन है। तो इनके खिलाफ काफी सारी चीजें जाती है, केवल एक ही हेड टू हेड के नंबर है जो कि फेवर करती है इनको। बाकी ग्रेस हैरिस एक सौ छत्तीस का हाईएस्ट स्कोर है, पंद्रह मैच में चार सौ सोलह रन है और ये हाईएस्ट स्कोर इसी सीजन में आया था, कई बार बता चुका हूँ। बाकी इस वेन्यू पर नंबर्स काफी खराब है। बाकी अमेलिया केर के भी आंकड़े काफी अच्छे नहीं है, चाहे हेड टू हेड की बात करें चाहे वेन्यू की, लेकिन इस साल जो इन्होंने एकमात्र मैच खेला था इस मैदान पर उसमें अड़तालीस रन भी बनाए थे और विकेट भी लिया था। मिग्नॉन डुप्रीज है, जॉर्जिया वॉल के नंबर्स देख लीजिए, जेस जोनासन के नंबर आपको मैं कई बार मेंशन कर चुका हूं, इस टीम के खिलाफ अच्छे होंगे ही। निकोला हैंकॉक के पंद्रह मैच में सोलह विकेटें हैं हेड टू हेड में, इस मैदान पर चार मैच में तीन विकेटें हैं। चार्ली नॉट पांच एक और एक कोई विकेट नहीं। इसके अलावा कर्टनी सिबल के हेड टू हेड के नंबर भी अच्छे हैं, इस मैदान पर एक मैच में तीन विकेटें हैं और बाकी प्लेयर्स के भी सारे आंकड़े आपके सामने हैं हेड टू हेड और वेन्यू के। आगे बढ़ते हुए प्लेयर बैटल देखेंगे जिसमें पर्थ स्कॉर्चर्स की बैटर वर्सेस ब्रिस्बेन हीट की बॉलर्स की बात करें तो आपको मैंने ऑलरेडी बताया कि ये जो टीम है पर्थ स्कॉर्चर्स की, इनकी जो बैटर्स हैं स्पिन को बेहतर नहीं खेलती, खास करके लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिन को। और इसी वजह से अगर आप देखेंगे तो कोई ना कोई स्पिनर, जैसे बेथ मूनी की बात कर लें तो ये तो लेफ्ट ऑफ स्पिन फिर भी ठीक ठाक खेल जाती है, लेकिन ऑफ स्पिन के खिलाफ चार्ली नॉट के खिलाफ दस के ऊपर नौ रन बना करके एक बार, अमेलिया केर की तेईस की पर तेईस रन बना करके दो बार, निकोला हैंकॉक को कर्टनी सिपल पर भी सस्ते में आउट हो चुकी है। बाकी सोफी डिवाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेंगे जेस जोनासन उनसठ रन देकर के दो बार आउट कर चुकी हैं, निकोला हैंकॉक ने इक्यासी रन देकर के तीन बार, सात रन देकर के दो बार कर्टनी सिपल ने और अमेलिया केर ने सोलह रन देकर के एक बार। तो नंबर इनके जो अच्छे हैं वो ग्रेस हैरिस के खिलाफ बेहतर है, बाकी उतने अच्छे नहीं है। बाकी एमी जोन्स यहाँ पर भी जेस जोनासन दिखाई पड़ेंगे, क्लोई पिपारो के खिलाफ भी जेस जोनासन दिखाई पड़ेंगी, अमेलिया केर भी आपको देखने को मिलेंगी। तो जो भी बॉलर गेंद को बाहर लेकर के जाती है राइट हैंडेड बैटर्स के लिए, उनके खिलाफ इन सभी बैटर्स को दिक्कत होती है जो खेलती है पर्थ स्कॉर्चर्स के लिए। सेम आप देखेंगे लीसा ग्रिफिथ का जेस जोनासन यहाँ पर भी दिखाई पड़ेंगी, मैडी डार्क यहाँ पर भी जेस जोनासन और कर्टनी सिपल आपको एक कॉमन नाम के रूप में दिखाई पड़ेंगे। तो जेस जोनासन, कर्टनी सिपल और साथ ही साथ निकोला हैंकॉक के तीन बड़ी नाम हो सकती हैं अमेलिया केर के साथ आज के इस मैच में। बाकी ब्रिस्बेन हीट की बैटर्स की बात करें, जब पर्थ स्कॉर्चर्स की बॉलर को फेस करती हैं तो जॉर्जिया रेडमैन स्पिन को अच्छा खेलती हैं, अलाना किंग को भी इकतीस रन बनाया, एक बार आउट हुए हैं, लेकिन सोफी डिवाइन पर छियालीस रन बना करके दो बार, पियपा क्लेरी पर उनतीस रन बना करके एक बार, ग्रेस हैरिस के आंकड़े इधर आप देख सकते हैं, सोफी डिवाइन पर तीन बार छाछठ रन बना करके, लिली मिल्स पर दो बार केवल चौंतीस रन बना करके, बाकी टीना पेसल को ठीक खेल गई है। मिग्नॉन डुप्रीज के आंकड़े इधर आपको दिखाई पड़ेंगे, सोफी डिवाइन के खिलाफ काफी खराब है, पियपा क्लेरी पर काफी एवरेज है और बाकी नंबर्स भी काफी खराब है। अमेलिया केर का यहाँ पर आप देखें तो ये भी अलाना किंग पर आउट हो चुके हैं दो बार लेग स्पिन पर, जबकि खुद एक लेग स्पिन बॉलर है और लिली मिल्स पर भी आउट हो चुकी हैं। इधर चार्ली नॉट का है, ये भी एमी एडगर और पियपा क्लेरी पर सस्ते में गई है। लॉरा हैरिस का यहाँ पर आप देख सकते हैं, जॉर्जिया वॉल के इधर और साथ ही साथ जेस जोनासन का यहाँ। तो इनका जो लोअर ऑर्डर है बैटिंग का, मिडल ऑर्डर और लोअर मिडल ऑर्डर, वो कमजोर है स्पिन के खिलाफ भी और तेज गेंदबाजी के खिलाफ भी, वही ब्रिस्बेन हीट के खिलाफ बात जाती भी है। तो इनका अगर टॉप ऑर्डर नहीं चलता तो मुझे नहीं लगता कि कोई बड़ा स्कोर इस टीम की तरफ से आ भी पाएगा। तो इन सभी चीजों और कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए जो वीडियो को शुरू से लेकर के अभी तक आपने देखा, फिलहाल ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है और जैसा कि आपको मैंने बताया था कि जॉर्जिया रेडमैन मेरा मेरी टीम में फिलहाल तो रहेंगी विकेट कीपिंग सेक्शन से बेथ मूनी के साथ, लेकिन अगर पहली इनिंग की बैटिंग उनकी होती है तो जॉर्जिया रेडमैन रिमूव हो जाएंगे मेरी टीम से, कोई दूसरा ऑप्शन मैं ट्राई करूंगा तब। बाकी बेथ मूनी तो रहेंगी, ग्रेस हैरिस फिलहाल के लिए एकमात्र बैटिंग ऑप्शन है। पांच ऑलराउंडर्स है जिसमें कप्तान हमारी सोफी डिवाइन है, वाइस कप्तान अमेली केर है और नीचे तीन ऑलराउंडर्स हैं। लेकिन एक चीज और मैं ध्यान रखूंगा कि अगर सोफी डिवाइन की टीम पहली इनिंग में बॉल करती है तो ही वो मेरी कप्तान होंगी, चूंकि बैटिंग ऑर्डर नीचे हो चुका है, वरना हम नेटली सिवर को भी ट्राई कर सकते हैं। जेस जोनासन भी एक बढ़िया नाम है, अमेलिया केर तो रहेंगी ही। तो ये टीम बना करके सेव करिए। बाकी फाइनल टीम आपको मैं दूंगा अपने टेलीग्राम के चैनल पर, यहाँ से आप एलाना किंग को भी चेंज कर सकते हैं अपनी टीम में। तो लिंक जो टेलीग्राम का चैनल का है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में है, तो जाइए जल्दी से उसको क्लिक करिए लिंक को और इस टेलीग्राम के चैनल को ज्वाइन करिए, जहां पर आपको आज के इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग की टीम और छह ग्रैंड लीग की टीम मिलेगी अगर आप इस वीडियो को हजार लाइक्स के ऊपर पहुंचा देंगे। तो सभी लोग लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। आगे भी और बेहतर तरीके से मैचेस हम कवर करते रहेंगे। फिलहाल इसको यहाँ पर करते हैं खत्म, चलते हैं, नमस्कार।